नेपाल की तारा एयर का नौर एने एटी डबल इंजन एरक्राफ्ट औरान भरने के बाद से लापता है। इसमें तीन क्रू मेंबर समेद 22 यात्री हैं। इन में से चार भारतिये हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यह चोटा एरक्राफ्ट क्रेश हो गया है। नेपाल एरक्राफ्ट के मुताबिक एरक्राफ्ट ने पोखरा से जोमसोम के लिए रविवार सुबह 9 बच के 55 मिनिट बजे उरान भरी थी। 10 बच के 20 मिनिट बजे लैंड करना था लेकिन 11 बजे के बाद भी संपर्क में नहीं आया। क्रेश हुआ एरक्राफ्ट, Civil Aviation Authority of Nepal, कान के मुताबिक सर्च उपरेशन में जुटा नेपाल आर्मी का हेलिकॉप्टर उस एरिया तक पहुँच गया है, जहां आखरी बार इस एरक्राफ्ट की लोकेशन मिली थी। कान के मुताबिक प्लेन के एक कैप्टन का मुबाइल फोन चालू था, उसकी लोकेशन को जब ट्रेस किया गया तो एरक्राफ्ट की भी लोकेशन मिल गई। हालाकि इस बारे में ऑफिशियली कुछ नहीं कहा गया है। खोज में लगे सेना के हेलिकॉप्टर नेपाली सेना के प्रवक्ता नारायन सिल्वाल ने बताया एक मी 17 हेलिकॉप्टर मस्टैंग के लिए रवाना हुआ है। थो सकता है कि इन में से किसी इलाके में विमान दुर्ग नागरस्थ हो गया हो। ग्रह मंत्राले के प्रवक्ता फदिंद्र मनी पोखरिली ने कहा हमने विमान की तलाश के लिए मस्टैंग और पोखरा में दो होलीकॉप्टर लगाए गए हैं। दो जर्मन यात्रिएं सहितकुल 22 पैसेंजर-तारा आयर के प्रवक्ता सुधरशन बर्तौला के मुताबिक तीन क्रू मैंबरस अवार थे। यात्रियों में 13 नेपाली चार भारतिय और दो जर्मन यात्री भी थे। भारतियों के अलावा 15 अन्य यात्रियों के नाम सामने आये हैं इंद्र बहादूर, गोले, पुरुशोत्तम गोले, राजन कुमार, मिल ग्रांट, बसंत लामा, गनेश नारायन, रवीना श्रेश्था, रश्मी श्रेश्था, रोजीना श्रेश्था, प्रकाश सुनवार, माक पिछले कुछ दिनों से यहां बारिश हो रही है, लेकिन सभी फ्लाइट सामाने रूप से चल रही हैं, गाटी में उतरने से पहले प्लेन पहाडों के बीच उडान भरते हैं, यह इलाका उन विदेशी परवतारोहियों के बीच मशहूर है जो परवतिय पगडंडियों पर करने के कुछ ही समय बाद दुर घटना गरस्थ हो गया, जिसमें सवार सभी 23 लोगों की मौत हो गई